उत्तर प्रदेश के बलिया में लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान अट्ठाईस सितंबर को बलिया आएंगे और पासवान पासी दलित सम्मेलन में भाग लेंगे। बलिया के गंगा बहुउद्देशीय सभागार में चिराग पासवान का प्रथम आगमन को लेकर पूर्व विधायक गोरख पासवान के कार्यक्रम को भव्य बनाने के लिए तैयारियां जोर शोर से कर रहे हैं। पूर्व विधायक गोरख पासवान ने उनके आगमन की जानकारी देते हुए बताया कि हमारे समाज को सभी राजनीतिक दलों ने उपेक्षित किया है। बलिया समेत पूरे प्रदेश में हमारे समाज के कई लाखों लोग हैं। इसके बावजूद भी हमारे समाज के एक भी विधायक, मंत्री व इत्यादि पदों पर नहीं है। इस सम्मेलन में हम लोग अपनी ताकत दिखाने का काम करेंगे।
सांसद चिराग पासवान जी का अट्ठाईस सितंबर को बारह बजे दिन में गंगा बहुउद्देशीय सभागार बलिया में होने जा रहा है। ये उत्तर प्रदेश का उनका पहला आगमन बलिया में है और वो पासवान दलित सम्मेलन कराने जा रहे हैं। इसमें भाजपा और लोक जनशक्ति पार्टी का गठबंधन भी है। वो इस मामले को लेकर के तैयार हो गए और पासवान सम्मेलन इसलिए हम लोग कराना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो हमारे बिरादरी के लोग हैं, कोई भी राजनीतिक दल हो, सब लोगों ने उनको उपेक्षित किया है। पिछले जब चुनाव चल रहे थे आपके नगर ये पंचायती राज का चुनाव, उसमें किसी भी दल ने, चाहे भाजपा हो, सपा हो, कांग्रेस हो, बसपा हो, जो भी बड़ी पार्टियां हैं, एक भी पार्टी हमारे समाज के लोगों को एक भी टिकट जिला पंचायत सदस्य तक भी देने का काम नहीं किया। कि बलिया में हमारे समाज के लोगों का कम से कम से कम एक लाख ये वोटर है, आबादी है और बिहार से सटा बॉर्डर है। हमारे लोगों की संख्या काफ़ी है और लगभग बीस लाख से कम नहीं है। बीस लाख की आबादी होते हुए भी जो है एक भी उनका सरकार में कोई प्रतिनिधि नहीं है, एम एल ए नहीं है, मंत्री नहीं है, यहाँ तक कि कोई निगम नहीं है। मैं समझता हूँ कि हर बिरादरियों का वर्तमान सरकार में भी कहीं ना कहीं इनको जगह मिली हुई है, लेकिन पासवान समाज का जो है, जो हमारी बिरादरी दुसाध है, उसको कहीं भी स्थान नहीं मिला है। हर दल को जो है हमारे लोग दिखाना चाहते हैं कि प्रदेश में हमारी संख्या क्या है। ये पहला कार्यक्रम जो है पासवान समाज का जो जिले का सम्मेलन होने जा रहा है ये बताएगा। और इसी तरह लोगों ने ठाना है कि हर प्रदेश के जो जिले में हमारी जहाँ संख्या है हर जगह हम लोग काम कराने के लिए जो है ये इस तरह का प्रदर्शन, इस तरह का जो है सम्मेलन हम लोग करेंगे। इसी को लेकर के, तैयारी के लेकर के हमारे लोग तमाम हर जगह लगे हुए हैं, टोलियां बनी हुई है, गांव में जा रहे हैं, लोगों से बता रहे हैं कि अट्ठाईस सितंबर को बारह बजे दिन में गंगा बहुउद्देशीय सभागार बलिया कलेक्ट्रेट में ये चिराग पासवान जी आ रहे हैं। समय बारह बजे है और सब लोग वहाँ, मैं उम्मीद करता हूँ कि इतना लोग आ रहे हैं कि आपका कलेक्ट्रेट कैंपस भी जो है वो कम पड़ जाएगा।